जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों, मैं AJAY GEHLOT स्वागत करता हूं आपका AIR FORCE के PRACTICE SET नंबर 36 में। तो इससे पहले हम 35 PRACTICE SET डिस्कस कर चुके हैं और आज हम डिस्कस करेंगे PRACTICE SET नंबर 36 को। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के लिए डायरेक्शन है find out the error if any. तो यहाँ पे हमें एरर निकालनी थी, एरर फाइंड आउट करनी थी। तो आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, फिर हम डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन का आंसर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सेंटेंस दिया गया है that house is costing me ten thousand rupees. तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के पार्ट बी में एरर है। यहाँ पर इज कॉस्टिंग के बदले कॉस्ट का प्रयोग होगा, क्योंकि cost, keep, contain, consist, comprise आदि ऐसे वर्ब्स हैं जिनका कंटिन्यूज या परफेक्ट कंटिन्यू टेंस में प्रयोग नहीं किया जाता है। तो सिंपल सा हमें करना क्या है, इज कॉस्टिंग के बदले C O S T S cost का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि कॉस्ट वर्ब का प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस में यूज नहीं किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के पार्ट बी में एरर थी। I hope question number first आपको क्लियर हुआ होगा। हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड को। क्वेश्चन नंबर सेकंड में सेंटेंस है I wonder how am I to do it. तो क्वेश्चन नंबर सेकंड के पार्ट सेकंड में एरर है। यहाँ पर हाउ एम आई के बदले हाउ आई एम का प्रयोग होगा, क्योंकि प्रश्न में दिया गया वाक्य असर्टिव में है, ना कि इंट्रोगेटिव। तो यहाँ पे आई को आगे लाना पड़ेगा, क्योंकि ये वाक्य असर्टिव में और असर्टिव में वर्ब सब्जेक्ट के बाद में आती है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड के पार्ट बी में एरर थी। आई होप ये आपको क्लियर हुई होगी। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पे सेंटेंस है two thirds of the book were rubbish. यहाँ पे वर्ड आया है रबीश। रबीश का अर्थ होता है बकवास। और क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर वर के बदले वाच का प्रयोग होगा, क्योंकि two third of, three fourth of आदि के बाद में यदि नाउन सिंगुलर हो तो वर्ब भी सिंगुलर रहती है। यहाँ पे नाउन बुक आई है जो कि सिंगुलर है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में यहाँ पे हमें वर्ब को भी सिंगुलर करना पड़ेगा, वर्ब की जगह हमें वाच का यूज करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड के पार्ट बी में एरर थी। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। क्वेश्चन नंबर फोर के लिए direction choose the one option which best express the meaning of the word given below. तो यहाँ पे हमें सिनोनिम बताना था, सेम मीनिंग वाला वर्ड बताना था, समानार्थी शब्द बताना था। और यहाँ पे वर्ड आया है पेस्टर। पेस्टर का अर्थ होता है सताना या परेशान करना। तो कौन से ऑप्शन में यही मीनिंग देता है? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट एनोई। एनोई का अर्थ भी होता है चिढ़ाना या परेशान करना और पेस्टर का अर्थ भी होता है परेशान करना। तो ये दोनों आपस में सिनोनिम हो गए। बात करें बाकी ऑप्शंस की, तो ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया गया है इंसेक्ट। इंसेक्ट का अर्थ होता है कीट या कीड़ा। और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया अपसेट। अपसेट का अर्थ होता है उल्ट देना, गिरा देना। और ऑप्शन नंबर डी में दिया गया पेस्ट। पेस्ट का अर्थ होता है चिपकाना। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो गया option number first. I hope ये सारे वर्ड्स आपको क्लियर हुए होंगे और इन वर्ड्स को आपने नोटबुक में लिख लिए होंगे। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए डायरेक्शन है improve the following sentence if needed. तो इस सेंटेंस में अगर कोई इंप्रूवमेंट हो सकता है तो हमें इंप्रूवमेंट करना है। सेंटेंस है ओल्ड हैबिट डाई हार्डली। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो जाएगा option number second, old habits die hard. Hardly word का प्रयोग तब किया जाता है जब किसी बात की संभावना जीरो परसेंट हो, यानी उस घटना के घटित होने की संभावना ही ना हो। और जबकि यहाँ पे हमें हार्डली के बदले हार्ड का यूज करना पड़ेगा और हार्ड से यहाँ मतलब हो जाएगा बहुत प्रयास से, ग्रेट एफर्ट से। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सेकंड। और इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हो जाएगा पुरानी आदतें जो बहुत वर्षों से लगी हुई है उनको खत्म करना या चेंज करना बहुत ही मुश्किल है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपको क्लियर हुआ होगा। हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए डायरेक्शन है choose the one option which best express the meaning of the word given below. तो यहाँ पे हमें सिनोनिम बताना था और वर्ड है यहाँ पे डिस्पैरिटी। डिस्पैरिटी का अर्थ होता है असमानता या मतभेद, फर्क होना। तो कौन से ऑप्शन में यही दिया है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा option number second difference. Difference का अर्थ होता है अंतर, फर्क, मतभेद, विवाद या असमानता, जो कि सिनोनिम है डिस्पैरिटी का, जिसका अर्थ भी होता है असमानता। बात करें बाकी ऑप्शंस की, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिया गया डिसिमिनेट। डिसिमिनेट का अर्थ होता है बिखेरना। और ऑप्शन नंबर सी में दिया गया डिस्कॉर्ड। डिस्कॉर्ड का अर्थ होता है कलह। और ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया गया डिफिकल्टी। डिफिकल्टी का अर्थ होता है कठिनाई या मुश्किल। तो इन पांचों वर्ड्स को अपनी नोटबुक में लिख लेना। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए डायरेक्शन है चेंज द वॉइस. तो यहाँ पे हमें सेंटेंस एक्टिव में दिया है, जिसको हमें पैसिव में चेंज करना था। क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया गया सेंटेंस बहुत ही ईजी है। सबसे पहले हमें सेंटेंस का टेंस पहचानना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में दिए गए सेंटेंस का टेंस है पास्ट सिंपल टेंस, और यहाँ पे सेंटेंस है they found him lying dead on the road side, यानी उन्होंने रोड के किनारे पर उसे मरा हुआ पाया। तो जब पास्ट सिंपल टेंस को हम एक्टिव से पैसिव में चेंज कर देते हैं तो वर्ब को हम चेंज करके कर देते हैं वाज वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे देखते हैं कौन से ऑप्शन में वाज वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म दी गई है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में नहीं दी गई है तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट कैंसिल हो गया। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हम सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में लेके आएंगे। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है हिम, इसको सब्जेक्ट में लेके आने पर ये ही हो जाएगा। उसके बाद हम चेंज करेंगे वर्ब को, फाउंड का कर देंगे वाज फाउंड। तो उस हिसाब से हमारा जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर बन रहा है उस हिसाब से क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर होगा option number fourth, he was found lying dead by the road side. Question number seven का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फोर्थ। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। क्वेश्चन नंबर एट के लिए डायरेक्शन है choose the one option which opposite in meaning of the word given below. तो यहाँ पे हमें ऑपोजिट पूछा है, एंटोनिम पूछा है। वर्ड आया है यहाँ पे जील। जील का अर्थ होता है उत्साह, तो इसका ऑपोजिट एंटोनिम क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर एट का आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड अपेती। अपेती का अर्थ होता है भाव शून्य या दयाहीन, जिसमें कोई भी उत्साह नहीं हो वो होता है अपेती, और जिसमें उत्साह हो वो हो गया जील। बात करें बाकी ऑप्शंस की तो नंबर फर्स्ट में दिया गया है डिसइंटरेस्ट। डिसइंटरेस्ट का अर्थ होता है अनिच्छा। ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है केयरलेसनेस। केयरलेसनेस का अर्थ होता है लापरवाही। ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया गया है हेट्रेड। हेट्रेड का अर्थ होता है घृणा या नफरत। तो आई होप चारों वर्ड आपको क्लियर हुए होंगे। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए डायरेक्शन है चेंज द नरेशन, यानी हमें नरेशन चेंज करना था, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करना था। सेंटेंस है I said to him why are you working so hard. तो सेंटेंस को पढ़ने से पता चला कि सेंटेंस इंट्रोगेटिव में और सेंटेंस का पार्ट रिपोर्टेड स्पीच यहाँ पे प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस में है। तो प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस का जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो वहां पे हम पास्ट कंटिन्यू टेंस में चेंज कर देते हैं और सेंटेंस को हमें करना पड़ेगा इंट्रोगेटिव से असर्टिव। इतना क्लियर हुआ। यहाँ पे हम सेड टू को चेंज करेंगे आस्क्ड में और कंजक्शन के रूप में वही डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करेंगे जो सेंटेंस में दिया गया है। उसके बाद आएगा सेंटेंस का सब्जेक्ट को हमें असर्टिव में बनाना है, इंटरोगेटिव में नहीं। तो उसके बाद आ गया सेंटेंस का सब्जेक्ट। यहाँ पे सेंटेंस में सब्जेक्ट दिया गया है यू। यू को हम चेंज करेंगे हिम के हिसाब से, यहाँ पे यू का हो जाएगा ही। उसके बाद अगर हमें इसको पास्ट कंटिन्यू में चेंज करना है तो वर्ब हो जाएगी वाज वर्किंग। सो हार्ड का हमें सो हार्ड एज इट लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा option number first. I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। इतना ध्यान रखना, नरेशन चेंज करते समय इंट्रोगेटिव का असर्टिव चेंज करते हैं और प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस का पास्ट कंटिन्यू टेंस में चेंज होता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number ten. Question number ten में हमें ऑपोजिट बताना था, एंटोनिम बताना था और वर्ड है यहाँ पे हैम्पर। हैम्पर का अर्थ होता है बाधा डालना या रोकना। तो इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एंटोनिम क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है option number fourth aid. Aid का अर्थ होता है सहायता करना और हैम्पर का अर्थ होता है बाधा डालना या रोकना। तो ये दोनों आपस में ऑपोजिट हो गए। बात करें बाकी ऑप्शंस की, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है इग्नोर। इग्नोर का अर्थ होता है इनकार करना या नजरअंदाज करना। ऑप्शन नंबर बी में है रेगुलर। रेगुलर का अर्थ होता है नियमित। और ऑप्शन नंबर सी में है रैंडम। रैंडम का अर्थ होता है अचानक। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फोर्थ। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven. Question number eleven के लिए डायरेक्शन है fill in the blanks with correct preposition. यहाँ पे हमें प्रीपोजिशन का सिलेक्शन करना था, प्रीपोजिशन भरनी थी। सेंटेंस है I don't care blank the expense, I want the party to be a real success. तो ये मैंने पिछले PRACTICE SET से एक क्वेश्चन उठाया है, ये एक रिपीटेड क्वेश्चन हो गया आपके लिए। अगर आपने पिछला PRACTICE SET दिया है तो कहीं ना कहीं आपको ये क्वेश्चन जरूर मिला होगा, तो आप इस क्वेश्चन को देखते ही आंसर दे दोगे क्योंकि ये क्वेश्चन सेम एज इट बनाया है। कई बार एग्जाम में भी सेम एज इट क्वेश्चन आ जाता है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर आपने सही दिया है कि नहीं। क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। केयर के साथ में हमें अबाउट का यूज करना पड़ेगा। केयर अबाउट का अर्थ होता है चिंता करना या परवाह करना, और अबाउट को यहाँ पे पुटअप करने से इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हो जाएगा मुझे खर्चों की परवाह नहीं है, मैं इस पार्टी को सफल बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जो परफेक्ट मीनिंग देगा वो होगा केयर के साथ में अबाउट का यूज, जिसका अर्थ होता है परवाह करना। क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए डायरेक्शन है choose one word for the group of word. तो यहाँ पे हमें वन वर्ड बताना था। सेंटेंस है customs and habits of a particular group, यानी किसी ग्रुप के, किसी समाज के रीति रिवाज को क्या कहेंगे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट मोरोज। मोरोज का अर्थ होता है रस्म रिवाज या आचार विचार। बात करें बाकी ऑप्शंस की तो ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया ट्रेडिशन। ट्रेडिशन का अर्थ होता है परंपरा या प्रथा। ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया राइट्स। राइट्स का अर्थ होता है संस्कार। और ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया गया रिचुअल्स। रिचुअल्स का अर्थ होता है अनुष्ठान या धार्मिक संस्कार। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फर्स्ट। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए डायरेक्शन है choose correct meaning for given idiom phrase. तो यहाँ पे हमें एक ईडियम दी गई है अंडरलाइन करके, उसका हमें अर्थ बताना था और ईडियम है टू कैरी आउट। तो कैरी आउट का अर्थ होता है अंजाम देना या पूरा करना, सिद्ध करना, समाप्त करना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर हो जाएगा option number third execute. Execute का अर्थ भी होता है समाप्त करना। इसका एक और अर्थ होता है फांसी देना या प्राणदंड देना, एग्जीक्यूट का अर्थ होता है। लेकिन इस ईडियम का टू कैरी आउट का अर्थ होता है अंजाम देना। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के लिए डायरेक्शन है चूज करेक्ट स्पेल्ड वर्ड। चारों ऑप्शन में से हमें करेक्ट स्पेलिंग का सिलेक्शन करना था कि कौन सी स्पेलिंग सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर हो जाएगा option number third, W I L F U L. Wilful का सही स्पेलिंग ऑप्शन नंबर थर्ड में दिए गए हैं, जिसका अर्थ होता है जानबूझकर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number fifteen. Question number fifteen के लिए डायरेक्शन है fill in the blanks with correct preposition. यहाँ पे हमें प्रीपोजिशन का सिलेक्शन करना था। सेंटेंस है they live blank the fifth floor. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। जब भी किसी फ्लोर पे रहने की बात हो वहां पे हम ऑन प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। फ्लोर पे रहने के लिए ऑन प्रीपोजिशन आता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए डायरेक्शन है arrange this sentence in perfect order. तो यहाँ पे हमें एक सेंटेंस दिया गया है जिसको हमें परफेक्ट ऑर्डर में जमाना था।
डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को। यहाँ पे हम पी और क्यू ऑप्शन को ध्यान से पढ़े तो पी और क्यू में लिखा है torturing physical pain after experiencing. Physical pain को एक्सपीरियंस करना, तो इससे हमें पता चला कि क्यू के बाद में पी आएगा। After experiencing torturing physical pain, इतना तो तय है। तो कौन से ऑप्शन में क्यू के बाद में पी दिया गया है, सबसे पहले उस ऑप्शन को देखना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया गया है। अब हम ऑप्शन नंबर फोर्थ को पढ़ते हैं।
What gives some person the power to fight on after the loss of a precious loved one after experiencing torturing physical pain day after day. इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हो जाएगा, दिन ब दिन शारीरिक पीड़ा सहते हुए और किसी प्रियजन के नुकसान होने के बाद भी कुछ लोगों को लड़ने से क्या मिलता है। और बाकी सारे ऑप्शन में पी को सबसे पहले दिया गया है। इसको हम पढ़ते हैं what gives some person torturing physical pain. तो यहाँ पे पहले ही वर्ब आ चुकी है, तो वापस हमें वर्ब का यूज सम पर्सन के लिए नहीं करना है। तो क्वेश्चन नंबर 16 में बाकी सारे ऑप्शन में पी को पहले दिया गया है जो कि आ ही नहीं सकता। तो इस प्रकार हमारा आंसर हो गया option number fourth S R Q P. I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, question number 17 के लिए डायरेक्शन है choose one word for the group of word. तो यहाँ पे हमें वन वर्ड बताना था, वन वर्ड का सिलेक्शन करना था। Military waking signal sounded in the morning, यानी मिलिट्री वालों को जगाने के लिए बजाए जाने वाला साउंड, उसको हम क्या कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट
रिवेली। रिवेली का अर्थ होता है जगाने का साउंड। और ऑप्शन नंबर सेकंड में आया लल्लाबाई, लल्लाबाई का अर्थ होता है लोरी। ऑप्शन नंबर थर्ड में आया एंथम, एंथम का अर्थ होता है गान। और ऑप्शन नंबर फोर्थ में है सोप्रानो, सोप्रानो का अर्थ होता है सबसे ऊंचे सुर का गीत। तो आई होप क्वेश्चन नंबर 17 आपको क्लियर हुआ होगा। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 18 में आपको पैसेज दिया गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन नंबर 18 को पढ़िए और पैसेज को देख के उसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 19 आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। हम बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 20। तो वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर दीजिए, फिर हम डिस्कस करेंगे इस पैसेज को। तो ये पैसेज बात कर रहा है भालू की कहानी के बारे में, जिसको आपने बचपन में पढ़ा होगा। दो दोस्त होते हैं जो जंगल में जा रहे होते हैं और उनको तभी भालू दिखता है। एक दोस्त पेड़ पे चढ़ जाता है और एक दोस्त मरने की एक्टिंग करता है और वो भालू आता है पास में और उसको मरा हुआ समझ के छोड़ के चला जाता है। तो ये कहानी आपने बचपन में 50 बार सुनी होगी। तो आई होप आपने पैसेज के सारे क्वेश्चंस का आंसर भी सही किया होगा। हम डिस्कस करते हैं इस पैसेज के इंपॉर्टेंट वर्ड्स को। पहला इंपॉर्टेंट वर्ड है बोस्टिंग, जिसका अर्थ होता है डींग मारना। फिडेलिटी का अर्थ होता है वफादारी। ग्राउलिंग का अर्थ होता है गरजना। विस्पर का अर्थ होता है कानाफूसी। प्रेजेंस का अर्थ होता है उपस्थिति। कंपेनियन का अर्थ होता है साथी। और ब्रेगार्ड्स का अर्थ होता है सेखीबाज। तो आई होप पैसेज आपको क्लियर हुआ होगा। हम डिस्कस करते हैं इस पैसेज के क्वेश्चंस आंसर को। तो क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा गया what is the meaning of the word fidelity. तो फिडेलिटी का अर्थ क्या है? फिडेलिटी का अर्थ होता है ईमानदारी या वफादारी। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड फेथफुलनेस।
क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया what saved the little man, यानी उस छोटे आदमी को किसने बचाया। तो छोटे तो क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आपको यहाँ से मिल जाएगा, who owed his life to his own presence of mind, यानी उसके, यानी उसके खुद के दिमाग की उपस्थिति के कारण उसकी जान बच गई थी। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। हम डिस्कस करते हैं लास्ट क्वेश्चन नंबर 20 को। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया what made the bear go away after examining the man. तो क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आपको यहाँ से मिल जाएगा, and supposing him to be dead went on its way leaving him unhurt. Bear ने उसको मरा हुआ समझ के उसको बिना कोई चोट पहुंचाए वहां से चला गया। क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो इस प्रकार हमारा PRACTICE SET नंबर 36 कंप्लीट हुआ। आपके जितने भी मार्क्स आते हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताना। अब मिलेंगे कल फिर एक नए टेस्ट के साथ, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि।